हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि tally Prime में टीडीएस की एंट्री कैसे रिकॉर्ड करनी है या फिर tally Prime TDS की एंट्री जो है ऑटो कैलकुलेट कैसे करेगा। कभी कभी ऐसा होता है कि हम एंट्रीज करते जाते हैं और जो स्पेसिफाइड लिमिट है वो स्पेसिफाइड लिमिट क्रॉस हो जाती है और हम टीडीएस काटना भूल जाते हैं। इसलिए हम टैली में ही ऐसी सेटिंग करके रखेंगे कि जैसे ही वो स्पेसिफाइड लिमिट क्रॉस करेगी, थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस करेगी, टैली जो है ऑटोमेटिक टीडीएस कैलकुलेट करना स्टार्ट कर देगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए। बेल आइकन प्रेस करने के बाद आपको ऑल पे क्लिक करना है ताकि मैं जब भी वीडियोस को अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहले आपको अपनी कंपनी ओपन कर लेनी है। कंपनी ओपन करने के बाद आपको F11 click करना है। F11 click करने के बाद यहाँ पे टीडीएस का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पे है। आपको यस करना है, अगर नो है तो यस करना है और एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद अपना टैन नंबर डाल देना है। बिना टैन नंबर के आप टीडीएस काट नहीं सकते, तो आपको टैन नंबर लेना पड़ेगा। अगर आपके पास टैन नंबर नहीं है तो टैन नंबर डाल देना है। आपका डिडक्टर टाइप यहाँ पे डाल देना है कि आप इंडिविजुअल हैं, HUF है, कंपनी है, क्या है, वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद डिडक्टर डिवीजन इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको डालना है तो डाल दीजिए। फिर यहाँ पे सेट अल्टर रिस्पॉन्सिबल पर्सन, आप चाहें तो यहाँ पे डाल सकते हैं, यस कीजिए। यस करने के बाद आप यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल पर्सन कौन है वो डाल सकते हैं कि किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है टीडीएस डिडक्ट करने की और उसको गवर्नमेंट को पे करने की। और यहाँ पे एंटर एंटर करके आपको सेव कर लेना है और यहाँ पे आपको कर देना है कंट्रोल ए और ये सेव हो जाएगा। अभी हम वाउचर्स में आते हैं और एंट्री करेंगे। वाउचर्स में आने के बाद हम कोई भी पेमेंट करते हैं तो उससे पहले एक्सपेंस को रिकॉर्ड करते हैं। एक्सपेंस रिकॉर्ड करने के बाद ही हम पेमेंट करते हैं। तो फॉर एग्जांपल हम प्रोफेशनल फीस पे करने वाले हैं एंड प्रोफेशनल फीस का थ्रेशोल्ड लिमिट जो होता है वो होता है 30,000 एंड 30,000 के ऊपर जाता है तो आपको 10% टीडीएस डिडक्ट करना पड़ता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं कि हम प्रोफेशनल फीस कैसे रिकॉर्ड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एंट्री लेता हूँ प्रोफेशनल फीस का। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लेजर बना के रखा हुआ है। अगर आपका लेजर नहीं बनाया तो अल्ट सी करके आप बना सकते हैं। मैं बता देता हूँ कैसे बनाना है। अल्ट सी करेंगे, करने के बाद आपको यहाँ पे लेजर का नाम लिख देना है प्रोफेशनल फीस, और आपको अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंस है बेसिकली आपका, तो आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंस सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको जीएसटी अप्लीकेबल है तो करो, नहीं तो not applicable करके आप हट जाइए। उसके बाद आपको टीडीएस अप्लीकेबल में यहाँ पे अप्लीकेबल क्लिक करना है। अगर not applicable आ रहा है तो उसको अप्लीकेबल कीजिए। अप्लीकेबल करने के बाद आपको nature of payment basically select करना है। नेचर ऑफ पेमेंट में बेसिकली अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, यहाँ पे एनी करके आ रहा है तो एनी नहीं सेलेक्ट करना है, आपको क्रिएट पे क्लिक करना है। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद आपको बेसिकली क्रिएट करना है और यहाँ पे आपको नाम लिख देना है कि लेजर का नाम क्या है। तो यहाँ पे TDS on professional fees basically हम कलेक्ट करने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे सेक्शन डाल देना है, कौन से सेक्शन में आता है, तो 194J में आता है और यहाँ पे 10% टीडीएस डिडक्ट किया जाता है। इसके बाद थ्रेशोल्ड लिमिट आपको डाल देनी है ताकि प्रोफेशनल फीस में जैसे ही 30 के ऊपर कोई हम एक्सपेंस रिकॉर्ड करें तो टीडीएस काटना स्टार्ट हो जाए, और यहाँ पे एंटर कर देना है।
करने के बाद इसको बेसिकली not applicable करना है और इसको कर देना है सेव। सेव करने के बाद मैं यहाँ पे अभी एंट्री करता हूँ बेसिकली 10,000 का, 1 2 3 4, 10,000 की एंट्री फीस यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इसके बाद आपको क्रेडिटर सेलेक्ट कर लेना, क्रेडिटर कौन है। फॉर मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ क्रेडिटर का नाम, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कॉमर्स वाले, जो कि मेरा दूसरा चैनल है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। टैक्सेशन रिलेटेड आपको सारे वीडियोस उस पर मिलते हैं। तो कॉमर्स वाले बेसिकली यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं और कंट्रोल एंटर करके आपको क्रिएट कैसे करना है वो बता देता हूँ मैं। आपको जो क्रेडिटर है उसका लेजर सेलेक्ट बनाना है, यहाँ पे नाम लिखना है, हेडिंग में डालना है क्रेडिटर है मेरा, मुझे इसको पेमेंट करना है। इसके बाद टीडीएस डिडक्टेबल में आपको यस कर देना है। यस करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि ये कंपनी है, इंडिविजुअल है, पार्टनरशिप फर्म है, क्या है वो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे इंडिविजुअल है, इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लिया है मैंने। फिर क्वेश्चन आता है deduct TDS in the same voucher, तो हम कर देंगे यस। इसके बाद आपको एंटर एंटर करते आना है। पैन नंबर डालना आपको बहुत ही ज़रूरी है। पैन नंबर डालने के बाद आपको इसको कर लेना है सेव। मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने सेव किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं 10,000 मैंने लिया हुआ है ऑलरेडी और यहाँ पे 10,000 ऑटोमेटिकली आ गया है। और यहाँ पे मैं इंटर करूंगा और ये मेरा लेजर सेव हो जाएगा। अभी मैं वापस एंट्री करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अभी प्रोफेशनल फीस की मैं वापस एंट्री कर रहा हूँ। अब यहाँ पे मैं डालूंगा 50,000, 30,000 के ऊपर अभी जा रहा है, आप देख सकते हैं मैंने 10,000 ऑलरेडी रिकॉर्ड कर दिया है, अब ये 30,000 के ऊपर जा रहा है। वापस कॉमर्स वाले को ही पेमेंट कर रहा हूँ मैं, तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने 50,000 डाला, ये 10% टीडीएस कट करने के बाद 45,000 ही यहाँ पे ले रहा है। अभी वापस जब मैं एंटर करूंगा, एंटर करने के बाद मुझे वापस यहाँ पे एक लेजर क्रिएट करना पड़ेगा जो कि होगा टीडीएस का। मैं करूंगा TDS 194J, ये नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट है, बेसिकली मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, तो मैं इसको स्किप करूंगा। स्किप करने के बाद मैं यहाँ पे TDS 194J ले लेना है आपको। मैं कंट्रोल एंटर करके बता देता हूँ कैसे आपको बनाना है। यहाँ पे आपको नाम लिखना है, उसके बाद ड्यूटीज एंड टैक्सेस में इसको डाल देना है, जो कि करंट लाइबिलिटी है आपकी, आपको पे करना है। और यहाँ पे टाइप ऑफ ड्यूटी टैक्स में आपको टीडीएस सेलेक्ट करना है और यहाँ पे नेचर ऑफ पेमेंट में जो हमने TDS on professional fees create किया था उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कर देना है यहाँ पे एंटर। जैसे एंटर करेंगे आप देख सकते हैं टीडीएस में ऑलरेडी 5,000 आ चुका है। अब ये मेरी लाइबिलिटी खड़ी हो जाएगी और इसे मुझे पे करना पड़ेगा। कैसे खड़ी हो जाएगी हम वो भी दिखा देते हैं। यहाँ पे एंटर करके एंटर करेंगे, ये एंट्री हो गई सेव और यहाँ पे हम कर देते हैं कंट्रोल ए। यहाँ पे हम स्किप करेंगे। स्किप करने के बाद हमको बैलेंस शीट में जाना है। बैलेंस शीट में जाने के बाद लोन्स एंड लाइबिलिटीज़ में आप जैसे ही जाएंगे, या फिर हम करंट लाइबिलिटीज़ में जाते हैं, बेसिकली ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में जाएंगे। ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में जाने के बाद 194J already यहाँ पे आ चुका है। अब आप ये मुझसे पूछेंगे कि 5000 ये तो ठीक है, 5000 आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, जो कि 50,000 का था, ये 1000 कैसे आ गया? आप देख रहे होंगे जब मैं एंट्री कर रहा था तो 1000 की एक और एंट्री आ गई थी। मैंने उसको वहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया क्योंकि मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। क्योंकि प्रोफेशनल फीस में अगर हम देखेंगे टोटल हमने 60,000 का प्रोफेशनल फीस बुक किया है, तो 60,000 पे अगर हम 10% लेंगे टोटल 6,000 आता है। तो 5,000 तो क्रिएट कर दिया, बट जो 10,000 पहले क्रिएट किया था उस पर भी तो टीडीएस काटना पड़ेगा, इसलिए 1,000 की और लाइबिलिटी यहाँ पे क्रिएट हो गई है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कैसे ऑटो कैलकुलेट होता है। अभी फॉर एग्जाम्पल अगर आपको नहीं पता होता तो आपने 5,000 पे टीडीएस कलेक्ट, 50,000 पे टीडीएस कलेक्ट करते 5,000 और पे कर देते, बाद में लाइबिलिटी 1,000 की आ जाती। टैली खुद से कैलकुलेट करके बता देगा भाई आपने 10,000 पहले दे दिया है, अभी 50,000 दे रहे हो, इसलिए टोटल 60,000 दे रहे हो आप, इसलिए आपको 6,000 का टीडीएस डिडक्ट करना है और गवर्नमेंट को पे करना है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और ऐसे ही अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और अगर आप टैक्स रिलेटेड चीज़ें जानना चाहते हैं, टैक्सेशन से अपडेटेड रहना चाहते हैं, अपना आईटीआर खुद से फाइल करना चाहते हैं, तो कॉमर्स वाले को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कॉमर्स वाले का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो thank you for watching and all the best.